अस्सलाम वालेकुम my YouTube family. जी तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी आप लोगों की ही फरमाइश पर घर में wax strip हम कैसे बनाएं। ठीक है, आज आपको बताऊंगी कि हम घर में wax strips कैसे बना सकते हैं। ठीक है, तो आप लोगों ने ये ले लेनी है चेपी बुकरम। ठीक है, जिससे हम लोग अपने कपड़े सीते हैं, कपड़ों में लगाते हैं। ये वो वाली मेरे पास चेपी बुकरम है। ये आपको बीस रुपए की मिल जाएगी, बीस रुपए की, तीस रुपए की आप मंगवा लें और आपकी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिप्स बन जाएंगी इससे। ठीक है, इस तरह से आपने साइज़ कर लेना है, आपको कितनी चौड़ी बनानी है, कितनी लंबी बनानी है। इस तरह से आप पहले सीधी एक लाइन लगा लेंगे ताकि आपकी बिल्कुल इक्वल बने स्ट्रिप्स। ठीक है, जैसे बाज़ार में मिलती हैं उसी तरह से बने। तो इस तरह से पहले आपने इतने साइज़ की एक स्ट्रिप निकाल लेनी है, तकरीबन इतनी चौड़ी हो। अभी मैं आगे बताती हूँ कि इसको कितना हमने करना है। इस तरह से आपने इसे लाइन लगा लेना है और इसे कट कर लेना है। ठीक है, ये मैंने इसी से पहले बना के रखी हुई थी वैक्स में, जब मैंने आपको दिखाई थी वो यही थी। ठीक है, इस तरह से अब आपने इसे बराबर कर लेना है। बहुत ना बहुत ज़्यादा आपने चौड़ी स्ट्रिप्स बनानी है और ना ही बहुत ज़्यादा पतली बनानी है। ठीक है, अभी मैं आपको बताऊंगी, एक काफ़ी थोड़ी लंबी करके बना के बताऊंगी और एक थोड़ी छोटी बना बताऊंगी, और आपको जो सही लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं, लेकिन कोशिश यही करें कि बहुत ज़्यादा चौड़ी और बहुत ज़्यादा लंबी ना बनाएं, नॉर्मल सा एक साइज़ रखें, उससे वैक्स करना आपके लिए आसान रहेगा। और जो स्टार्ट में वैक्स करना सीख रहे हैं उनके लिए यही मशवरा है कि वो बहुत ज़्यादा चौड़ी और बहुत ज़्यादा लंबी स्ट्रिप ना बनाएं। मैं भी जो नॉर्मल साइज़ रखती हूँ, एक तो ये साइज़ बन गया, ठीक है, ये मुझे काफ़ी लंबा लग रहा है, और मैंने जो पहले बना के रखी हैं वो भी मैं आपको दिखा दूँगी। एक ये साइज़ हो जाएगा, ये आपको काफ़ी ज़्यादा अगर बड़ा लग रहा है तो आप इससे छोटा भी कर सकते हैं, वो मैं दिखाऊंगी जो मैंने बना के रखी हुई हैं। ठीक है, इस तरीके से आपने साइज़ करते जाना है और ये बीस पच्चीस रुपए में आपकी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिप्स बन जाएंगी। ठीक है, आप लोगों ने क्या लेना है, ये मेरे पास चेपी है जो कपड़ों में लगा के हम सीते हैं, चेपी बुकरम। ठीक है, वो लेके आपने उसकी wax strips बना लेनी है और ये बहुत ज़बरदस्त आपकी स्ट्रिप्स बनेंगी। ठीक है, ये मैंने बना के रखी हुई हैं, ये वाला साइज़ बिल्कुल परफेक्ट रहेगा, आप ये साइज़ की बना सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आपने इसे कट कर लेना है और ये आपकी स्ट्रिप्स रेडी हैं। एक दूसरा मेथड ये है कि आपके पास जीन्स की कोई पैंट पड़ी है तो आप उससे भी इस साइज़ की स्ट्रिप्स बना के तो अपनी wax strips बना सकते हैं, उससे भी आपके बाल काफ़ी अच्छे निकलेंगे, ठीक है। तो अब मैं बताती हूँ कि इसे हमने किस तरीके से यूज़ करना है। जिस तरफ आपके बालों का रुख है, ये देखें मेरे बालों का रुख अगर यूँ नीचे की तरफ होगा तो इस तरीके से आपने वैक्स लगानी है। वैक्स लगाने का तरीका मैं आपको बता चुकी हूँ अपनी पिछली वीडियो में, लेकिन एक बार मैं फिर बता देती हूँ। इस तरह से आपने वैक्स लगानी है और ऐसे स्ट्रिप को हमने रखना है और ऊपर से हल्का सा प्रेस करेंगे और ऑपोजिट साइड पे हमने इसे खींच देना है, ठीक है। और उसके बाद हमने अपने हाथ को इस तरीके से दबाना है, हल्का हल्का सा अपने हाथ की गर्माइश देनी है ताकि किसी भी किस्म के दाने ना बने हमारे हाथ पे जी। तो ये इतनी सारी स्ट्रिप्स आपकी बन जाएंगी बीस तीस रुपए में। तो आप लोगों ने इसे ज़रूर ट्राई करना है और मुझे बताना है। अब आप इन्हें सबको इकट्ठा करके, ताकि ये सीधी रहें, आप लोगों ने इस्तेमाल करनी है तो आप रख सकते हैं इसे। इसे बिल्कुल आपने सीधा रखना है, इस तरीके से आपने इकट्ठा करना है। इस तरीके से सारी इसको इकट्ठा करके हमने अब ऐसे ही नहीं छोड़ देना, ठीक है। हमने इसे क्या करना है, हमने एक ये शॉपिंग बैग जो होते हैं हमारे पास जिसमें हमारा सौदा वगैरह आता है, हमने एक वो ले लेना है और उसमें हमने इसे बिल्कुल सीधी करके जिस तरीके से ये बनी हुई है इस तरीके से इस शॉपर में डाल के हमने रख देनी है ताकि ये मुड़े ना, बिल्कुल सीधी रहें, ताकि हम जब वैक्स करें तो हमें ये इसी तरह से मिलें और हम अच्छे तरीके से वैक्स कर सकें, ठीक है। इस तरीके से आपने करके रख देनी है। तो जी आज हम लोगों ने सीखा wax strip बनाने का तरीका। तो वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी है तो फटाफट से लाइक कर दें, कमेंट करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।